हेलो बच्चों, मैं हूं आपकी हिंदी टीचर और मेरे क्लास में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। हम लोग कवि सुमित्रानंदन पंत जी द्वारा रचित एक कविता जिसका शीर्षक है गीत विहग, इसे पढ़ रहे हैं। मैंने आप लोगों को पहले ही बतला दिया है कि इस कविता को मैं चार भागों में पढ़ाऊंगी। कविता के जिन अंशों को मैंने भाग एक के अंतर्गत पढ़ाया है उससे संबंधित वीडियो मेरे चैनल पर अपलोड हो चुका है और लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। जिन बच्चों ने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है वे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, लिंक को क्लिक करके पूरे वीडियो को अच्छी तरह से देखें। जो बच्चे मेरे चैनल पर नए हैं वे चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लें ताकि आने वाले हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलता रहे। भाग दो के अंतर्गत मैं कविता के जिन अंशों को पढ़ाऊंगी उसे मैं सबसे पहले आप लोगों को पढ़कर सुनाती हूँ, फिर उसके बाद कठिन शब्दों के अर्थ को बताने के बाद ही मैं इसकी व्याख्या करूँगी और सबसे अंत में इसका विशेष भी बताऊँगी। तो खूब ध्यान से देखिए। आवेशों से उद्वेलित जनसागर में नव स्वप्नों के शिखरों का ज्वार उठाता, जब शिशिर क्रांत वन रोदन करता भूमन, युगपिक बन प्राणों का पावक बरसाता। मिट्टी के पैरों से भवक्लांत जनों को स्वप्नों के चरणों पर चलना सिखलाता, तापों की छाया से कलुषित अंतर को उन्मुक्त प्रकृति का शोभा वक्ष दिखलाता। अब चलिए कठिन शब्दों के अर्थ को देख लें। कठिन शब्दों के अर्थ, आवेश का अर्थ है जोश या उत्साह, उद्वेलित यानी छलकता हुआ, उद्वेलन, जैसे कहते हैं ना उमड़ रहा है, घुमड़ रहा है, इसको उद्वेलित कह रहे हैं। जनसागर मनुष्यों की भीड़ किसके समान है? सागर की तरह है। तो जनसागर में रूपक अलंकार है। शिखरों चोटियों पर, ऊंचाइयों पर। ज्वार समुद्र के जल का ऊपर उठना। आप लोगों ने बोल में ज्वार भाटा पढ़ा ही होगा। तो ज्वार क्या होता है? समुद्र का जब जल ऊपर उठता है तो उसे कहते हैं ज्वार, और समुद्र का जल जब घटता है तो उसे कहते हैं भाटा। शिशिर एक ऋतु का नाम है यानी शीतकाल, पाला, हिम। रोदन यानी अश्रुपात करना, विलाप करना। भूमन भूमि रूपी मन। तो यहाँ पर जो है मानवीकरण अलंकार है। आप रूपक अलंकार भी कह सकते हैं अगर मन को भूमि मान लिया गया है, और भूमि में चेतना का आरोप होने से यह मानवीकरण अलंकार हो गया। पिक यानी कोयल, प्राणों का पावक यानी जीवनी शक्ति किसके समान है? अग्नि सा है। पावक मतलब आग। मिट्टी के पैर का अर्थ है नश्वरता। क्लांत यानी थका हुआ। देखिए ताप, ताप का अर्थ होता है कष्ट। ये त्रिताप का उल्लेख हमेशा होता आया है। तो ये त्रिताप क्या है? देखिए दैविक, दैहिक, भौतिक। दैविक ताप यानी जैसे बाढ़, भूकंप, ये दैविक ताप है। दैहिक ताप क्या है?
दैहिक ताप है रोग, कष्ट, जो बीमारियाँ, और भौतिक कष्ट कौन से? मनुष्य द्वारा उत्पन्न जो कष्ट है उसे कहते हैं भौतिक। कलुषित यानी कलुषयुक्त, अपवित्र। अंतर यानी अंतर्मन हृदय, उन्मुक्त यानी फैला हुआ, विशाल, शोभा वक्ष यानी सौंदर्यपूर्ण हृदय। यहाँ पर भी क्या है? मानवीकरण अलंकार है। तो कवि ने स्वयं को क्या माना है? गीत विहग, जो शुद्ध जनमानस को जागरण का संदेश देता है। कवि क्या कहते हैं देखिए, आवेशों से उद्वेलित जनसागर में नव स्वप्नों के शिखरों का ज्वार उठाता। कवि बताते हैं कि जो जन सागर है, जन समुद्र, यानी ये जो मनुष्य की भीड़, इतने सारे मनुष्य संसार में रह रहे हैं, इन मनुष्यों के हृदय में क्या है? उत्साह है, आवेश है, जो हर वक्त क्या है? उद्वेलित हो रहे हैं। तो आवेशों से उद्वेलित जनसागर में मनुष्य के हृदय में जोश है, उत्साह है और वे उद्वेलित हो रहे हैं, लेकिन उनका उत्साह किस ओर हो कि तो उन्हें किस मार्ग पर जाना है, ये मनुष्य को मालूम नहीं है। इसीलिए कवि यहाँ पर क्या करते हैं? आवेश से भरे हुए, आवेश से उद्वेलित जो मनुष्य हैं उन्हें नए स्वप्न दिखाने का कार्य करते हैं, उनके भीतर प्रेरणा देते हैं कि वे नए सपने देखें। कि मनुष्य के हृदय में जो उत्साह छलक रहा है उस उत्साह को एक नया मार्ग दिखलाते हैं। कवि लोगों को प्रेरणा देते हैं कि वे नए स्वप्नों को देखें, एक उज्जवल भविष्य का सपना देखें। और इसीलिए कवि कहते हैं, नव स्वप्नों के शिखरों ज्वार उठाता है। ज्वार उठाता माने ऊंचाई तक ले जाना। मनुष्य को सपना दिखाते हैं, देखने के लिए प्रेरित करते हैं और उसे एक ऊंचाई तक ले जाना चाहते हैं। कवि यहाँ पर यह कार्य अपने कविता के माध्यम से, अपने गीत के माध्यम से करते हैं, लोगों को प्रेरणा देते हैं कि उनके भीतर यदि उत्साह है तो उस उत्साह को क्या करे, एक नए मार्ग की ओर ले जाए, जीवन में आगे बढ़े, तरक्की की ओर अग्रसर हो। जब शिशिर क्रांत वन रोदन करता भूमन, युगपिक बन प्राणों का पावक बरसाता। तो यहाँ पर भी देखिए रूपक अलंकार से सारी बातों को समझाया गया है। पहले वन के अर्थ में तो वन यानी जंगल, कहते हैं कि जब शिशिर क्रांत यानी जब शीत ऋतु आती है, जब हिम पड़ता है, पाला पड़ता है, यानी हर जगह बर्फ बर्फ दिखाई देता है, तो ऐसे में लगता है कि मानो वन रोदन, जंगल क्या है, रो रहा है, यानी हिम जो है, टपकता हुआ जो जल है, इन सारी चीज़ों को देखकर ऐसा लगता है कि मानो वन रो रहा है। जब शिशिर क्रांत वन रोदन करता भूमन, युगपिक बन प्राणों का पावक बरसाता। कवि ने यहाँ रूपक अलंकार से सारी बातों को समझाया है। आप इस तरह से समझिए कि जब शीत ऋतु आती है, शीत ऋतु के समय हिम पड़ता है, पाला पड़ता है, तो उस समय हम लोग क्या देखते हैं, चारों तरफ से बर्फ़ बर्फ़ हो गया या पानी की बूंद है। तो इसे देखकर ऐसा लगता है मानो इस धरती पर जो जंगल है वह रो रहा है। तो उस समय हम लोग क्या देखते हैं, पतझड़ भी देखते हैं। चारों तरफ का वातावरण क्या होता है, निराशा से, विषाद से मानो भर गया प्रतीत होता है, क्योंकि ऐसा समय ही क्या है, पतझड़ ऋतु का है। तो कवि कहना चाहते हैं कि पतझड़ ऋतु के बाद ही क्या है, बसंत का आगमन होता है। और बसंत के आगमन की सूचना कौन देता है, पिक यानी कोयल। यानी कोयल के कूकने की आवाज़ से ही हम समझ जाते हैं कि बसंत ऋतु का आगमन हो गया। और बसंत ऋतु के समय हम लोग क्या देखते हैं, चारों तरफ का वातावरण मानो खुशियों से भर गया हो, हर तरफ तरह तरह के फूल खिल जाते हैं, पेड़ों पर हरियाली छा जाती है। तो ठीक यहाँ पर भी कवि बताना चाहते हैं कि शिशिर क्रांति यानी जीवन में आने वाली दुखों से, तापों से, कष्टों से क्या हो गया है, मनुष्य का मन मानो रो रहा है, मनुष्य का मन जो है विलाप कर रहा है। ऐसे में कवि एक कोयल की भांति, यानी कवि की कविता किस रूप में है, कोयल की तरह है, जो हमारे जीवन में ऊर्जा का संचार करती है। देखिए यहाँ लिखा ना, प्राणों का पावक बरसाता। प्राणों का पावक माने प्राण रूपी ऊर्जा। ऊर्जा में क्या होती है, ऊर्जा में गर्माहट होती है, इसलिए पावक शब्द है अग्नि। तो ये ऊर्जा हमारे अंदर क्या करती है, प्रेरणा देती है जीवन में कुछ कर दिखाने। तो यह ऊर्जा हमें क्या करती है, हमें प्रेरित करती है जीवन में आगे बढ़ने के लिए। तो तात्पर्य यह है कि जीवन की जो नश्वरता है, इस नश्वरता से मनुष्यों का मन क्या है, दुखी हो गया है, व्यथित हो गया है, विलाप कर रहा है। ऐसे में कवि की कविता कोयल के रूप में मनुष्यों के भीतर क्या करती है, प्राणों की ऊर्जा का संचार करती है, प्राणों में नव स्फूर्ति लाती है। कवि यह कहना चाहते हैं। मिट्टी के पैरों से भवक्लांत जनों को स्वप्नों के चरणों पर चलना सिखलाता। देखिए मिट्टी के पैर, मिट्टी के पैर क्यों कहा गया है कि आप लोगों ने भी सुना होगा कि लोग क्या कहते हैं कि हम मनुष्य का शरीर किसका बना हुआ है, मिट्टी का बना हुआ है, क्योंकि आज है कल नहीं, यानी हमारे जीवन का कोई भरोसा नहीं है। हम मनुष्यों का शरीर क्या है, नश्वर है, कभी भी समाप्त हो सकता है।
और यह शरीर कहाँ मिलता है जाकर के? मिट्टी में मिल जाता है। इसीलिए यहाँ पर कहा गया मिट्टी के पैर। तो भव क्लांत जनों को, भव यानी संसार, यानी ये संसार कैसा है? नश्वर है। यानी जीवन की नश्वरता को सहते सहते क्या हो गया है? मनुष्य क्लांत हो गया, थक गया है। यानी जीवन में आने वाली मुसीबतों, विपत्तियों, कष्टों का सामना करते करते मनुष्य के पैर कैसे हैं? थक गए हैं। तो कवि कहते हैं ऐसे थके हुए पैरों को स्वप्नों के चरणों पर चलना सिखलाता। तो स्वप्न क्या है? जीवन में आगे बढ़ने की इच्छा, जीवन में कुछ कर दिखाने की इच्छा। तो कवि अपनी कविता के माध्यम से, अपने गीत के माध्यम से लोगों को प्रेरित करते हैं, उन्हें नए स्वप्न दिखलाते हैं और सपनों के चरणों पर चलना सिखलाते हैं, यानी जीवन में आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करते हैं। तापों की छाया से कलुषित अंतर को उन्मुक्त प्रकृति का शोभा वक्ष दिखलाता। तापों की छाया से, यानी इस संसार में जो मनुष्य रह रहे हैं उन सभी मनुष्य को क्या त्रिताप का कष्ट भोगना पड़ता है। त्रिताप यानी कष्ट, तो त्रिताप क्या है? दैविक, दैहिक और भौतिक कष्ट। तो तापों को सहते सहते, कष्ट को सहते सहते मनुष्य का हृदय, अंतर्मन कैसा हो गया? कलुषित हो गया है। मनुष्य का अंतर्मन कलुषित हो गया है, विभिन्न विकारों से भर चुका है। तो ऐसे तो ऐसे कलुषित हृदय को, विभिन्न विकारों से भरे हुए हृदय को कवि अपनी कविता के माध्यम से क्या करते हैं? उन्मुक्त प्रकृति का शोभा वक्ष दिखलाता है। यानी प्रकृति का जो शाश्वत स्वरूप है, प्रकृति का जो सौंदर्य युक्त स्वरूप है, उसे उस स्वरूप का दर्शन करवाते हैं। यानी जीवन को कवि धीरे धीरे क्या कर रहे हैं? अपनी कविता के माध्यम से लोगों को प्रेरित करके आध्यात्मिकता की ओर ले जा रहे हैं और जीवन को उन्मुक्त रूप से आज़ादी के साथ जीना सिखलाते हैं। इसका अब विशेष देख लें। पहला, यह एक जागरण गीत है, यानी कवि ने अपनी कविता के माध्यम से जागरण का संदेश दिया है। दूसरा, नैराश्य और संत्रास से कलुषित हृदय को नव ऊर्जा से भरकर नए स्वप्नों को दिखाकर जीवन में आगे बढ़ने की कवि प्रेरणा देते हैं। कवि ने अपनी कविता को युग पीक बतलाया है। जिस प्रकार कोयल बसंत के आगमन की सूचना देता है, इसी प्रकार कवि की कविता भी लोगों को प्रेरणा देती है और जिस प्रेरणा को पाकर लोगों का जीवन जो है आनंद से भर उठता है।
चौथा, कवि ने यहाँ पर ताप शब्द का प्रयोग किया है। ताप तीन प्रकार के होते हैं, दैविक, दैहिक और भौतिक। प्रस्तुत अंश में मानवीकरण अलंकार है। वनरोदन, भूमन और शोभावक्ष, यानी चेतना का आरोप होने के कारण यहाँ पर मानवीकरण अलंकार है। प्रस्तुत अंश में रूपक अलंकार का भी प्रयोग मिलता है, जैसे जनसागर। छः नंबर, पंत जी की भाषा शुद्ध साहित्यिक खड़ी बोली है, जिसमें तत्सम शब्दों का प्रयोग मिलता है। कोमलता और मधुरता पंत जी की भाषा की एक प्रमुख विशेषता रही है। तो उम्मीद करती हूँ कि पार्ट टू के अंतर्गत मैंने कविता के जिन अंशों की व्याख्या की है वह आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। वीडियो को लाइक करें और सभी पढ़ने वाले विद्यार्थियों में इसे शेयर तो ज़रूर करें। पार्ट थ्री को लेकर अगले वीडियो में आपसे पुनः मुलाकात होगी। तब तक पढ़ते रहिए, जीवन में आगे बढ़ते रहिए। मेरी शुभकामनाएं आप सभी बच्चों के साथ हैं। धन्यवाद।